उद्धव गुट वाली शिवसेना के मुखपत्र सामना में छपे संपादकीय में शरद पवार के इस्तीफे को प्लांट बताया गया है। संपादकीय में लिखा है, पवार ने अपना भाषण पहले से ही तैयार कर रखा था। शिवसेना ने संपादकीय में कहा है कि हम इस बात से बिल्कुल सहमत नहीं हैं कि पवार एक मई यानी महाराष्ट्र दिवस पर रिटायर्ड होने की योजना बना रहे थे, लेकिन मुंबई में वंचित बहुजन अघाड़ी की बैठक की वजह से उन्होंने दो मई को इसकी घोषणा की। शिवसेना ने यह भी दावा किया है कि एनसीपी में कईयों के एक पैर भाजपा में है। पार्टी को इस तरह से टूटते देखने की बजाय पवार ने सम्मान से रिटायरमेंट ले लिया। अगर ऐसा विचार पवार के मन में आया होगा तो इसमें गलत नहीं है। सामना में कहा गया है कि अजीत पवार का अंतिम लक्ष्य महाराष्ट्र का मुख्यमंत्री बनना है। सामना में लिखा, एनसीपी के कई नेताओं ने पवार के इस्तीफे के बाद उन्हें मनाने की कोशिश की। पवार के पैरों पर गिर गए, उनसे कहा कि आपके बिना हम कौन, लेकिन इनमें से ही कई एनसीपी नेता भाजपा में जाने की तैयारी कर चुके हैं। राज्य की राजनीति में कभी भी कोई भूकंप आ सकता है। ऐसे माहौल में पवार ने इस्तीफा देकर हलचल मचा दी है। सामना के संपादकीय में लिखा है कि शरद पवार की उम्र 80 साल से ज्यादा हो चुकी है, फिर भी वे राजनीति में एक्टिव है। पवार की राष्ट्रवादी कांग्रेस पार्टी उनके नाम से खड़ी है और चल रही है। पवार के इस्तीफे के बाद सभागृह में मौजूद लोग भावुक हो गए। उसमें जयंत पाटिल ने सही कहा कि आप ही पार्टी हैं, हम आपको देखकर ही राजनीति में आए और आपके नाम पर ही वोट मांगते हैं। आप नहीं रहेंगे तो हम पार्टी में क्यों रहें, हम भी इस्तीफा देते हैं। जयंत पाटिल ने पार्टी कार्यकर्ताओं की भावना व्यक्त की और यह सच है। एनसीपी अध्यक्ष पद से शरद पवार के इस्तीफे से पार्टी के कई नेताओं को झटका लगा है, जिनमें वरिष्ठ नेता प्रफुल्ल पटेल और जयंत पाटिल भी शामिल हैं। ये आमतौर पर पार्टी के हर बड़े फैसले में शामिल रहते हैं। पवार के इस्तीफे की घोषणा के बाद पार्टी के कुछ नेताओं ने उनसे कहा कि उन्हें अपने फैसले पर चर्चा करनी चाहिए थी। इस पर पवार ने जवाब दिया कि अगर उन्होंने इस फैसले के बारे में पहले बताया होता तो उन्हें रोकने की कोशिश की जाती।